नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MS Jadoun YouTube channel पर। दोस्तों सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। यदि आप इस वीडियो का गलत यूज करते हैं, इस ट्रिक का गलत यूज करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी।
दोस्तों आज मैं आपको व्हाट्सएप की एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आपको बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये ट्रिक है ही इतनी शानदार कि कोई भी व्यक्ति इसको बिना यूज किए नहीं रह पाएगा और दोस्तों बिना देखे इस वीडियो को नहीं जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये ट्रिक आपने यूट्यूब पर पहले कभी नहीं देखी होगी। तो दोस्तों आखिर में वो ट्रिक क्या है, तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर आपको व्हाट्सअप ऐप दिखाई दे रहा होगा, तो हम व्हाट्सअप पर जाएंगे। दोस्तों इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर प्रेस कर ले और कमेंट में आप टेक्निकल पॉइंट जरूर लिख दें और दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि आप व्हाट्सएप पर जाएंगे। दोस्तों व्हाट्सएप पर जाने के बाद आप देखेंगे आप कोई सी भी चैट ले लीजिएगा, आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों हम यहाँ पर कोई सी भी चैट ले लेंगे, जैसे कि मैं आपको बता दूं मैं ये चैट ले लेता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपने जो भी नेम यहाँ पर सेव कर रखा है वो आपको दिखेगा। यहाँ पर हो सकता है आपकी गर्लफ्रेंड का भी नेम हो। तो दोस्तों जब आप अपनी गर्लफ्रेंड से चैट करते हैं तो आपका फ्रेंड आपके पास में बैठा देख सकता है कि ये किससे बात कर रहा है। तो दोस्तों आप इस नेम को यहां पर हाइड कर सकते हैं, आप छुपा सकते हैं। अब दोस्तों वो कैसे छुपा सकते हैं आप देख, देखेंगे तो मैं यहां पर आपको छुपा के बता देता हूं। तो आप देख सकते हैं, बस आपको टच करना है। जैसे ही आप टच करेंगे तो आप यहां पर देखेंगे आपका, आपकी गर्लफ्रेंड का या जो भी आपका रिलेटिव है, आप नहीं बताना चाहते किसी को भी नेम कि ये किसका नेम है, तो आपको बस ऐसे यहाँ पर टच करना है। आप देखेंगे मैं यहाँ पर टच करूंगा और नेम यहाँ पर छुप जाएगा। तो बस आपको टच करना है और टच करने के बाद में यहाँ पर आपका नेम यहाँ पर हाइड हो जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी गर्लफ्रेंड से चैट भी कर सकते हैं, किसी को पता भी नहीं चलेगा आपकी फ्रेंड को, यदि वो आपके पास में बैठा होगा तब भी पता नहीं चलेगा कि ये किससे बात कर रहा है। तो दोस्तों आपको बस टच करना है, यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल नेम है वो यहाँ पर हाइड हो जाएगा। तो दोस्तों अब ये कैसे होता है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक ऐप install करना पड़ता है। ऐप का नाम क्या है आप देखेंगे, आपको ये हाइड चैट नेम, इस ऐप को आपको install कर लेना है। तो दोस्तों हाइड चैट नेम का जो ऐप है इसको install करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप इसको यहाँ पर ऐसे स्लाइड कीजिएगा, नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, तो आप कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक स्टार्ट का ऑप्शन दिखेगा, तो हम इस स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, आप देखेंगे आपको यहाँ पर बस एक छोटा सा काम करना है। दोस्तों अब आपको बैक में जाना है। बैक में जाने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे आपको नो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको व्हाट्सएप पर जाना है और व्हाट्सएप पर जाने के बाद में आपको आपकी जिस भी चैट को हाइड करना है उसको आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जैसे कि इस चैट की प्रोफाइल को हाइड करना है तो आप यहाँ पर जाइएगा। अब दोस्तों ये आपको एक पॉपअप दिखाई देगा दोस्तों, इस पर आपको क्लिक करना होगा यदि आप इसकी जो प्रोफाइल नेम है उसको हाइड करना चाहते हैं। तो हम इस पॉपअप पर क्लिक करेंगे दोस्तों। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर हाइड हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ऐसे क्लिक करना है, ये यहाँ पर हाइड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी फ्रेंड की प्रोफाइल नेम को यहाँ पर हाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों है ना बहुत शानदार ट्रिक। आई थिंक आपको ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई होगी, तो प्लीज शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद।